वर्तमान में कार्तिक मास चल रहा है। यह हिंदू कैलेंडर के हिसाब से एक बहुत ही पवित्र और बहुत ही महत्वपूर्ण मास होता है। इस महीने में सूर्योदय के पहले जो स्नान किया जाता है उससे कोटि कोटि पुण्य मिलते हैं। इस महीने का इंतज़ार पूरे साल भर रहता है, कब से कार्तिक मास स्नान होगा, कार्तिक मास प्रारंभ होगा, ताकि हम कार्तिक स्नान कर सकें। यहाँ मैं आपको एक बात की जानकारी देना बेहद ज़रूरी समझता हूँ कि कार्तिक मास श्री हरि को बहुत ही प्रिय है और कार्तिक मास श्री हरि यानी कि विष्णु का प्रिय होने के कारण यह महीना श्री लक्ष्मी जी को भी बड़ा ही प्रिय है। और जो इस पवित्र मास में सूर्य उदय के ठीक पहले ब्रह्म मुहूर्त में किसी पवित्र नदी सरोवर पर स्नान ध्यान करता है तो उसे अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। लेकिन साथ ही साथ इस चीज़ को आपको नहीं भूलना चाहिए कि हम जो स्नान कर रहे हैं, चाहे कार्तिक स्नान स्त्री करे चाहे पुरुष करे, कार्तिक स्नान के तुरंत बाद में उन्हें तुलसा जी की और सालग्राम जी की पूजा करनी चाहिए। विष्णु भगवान की, लक्ष्मी माता की पूजा करना चाहिए। तुलसा जी की पूजा करने के बाद में तुलसा पत्र का सेवन भी करना चाहिए। तो यहाँ पर मैं जो आज विशेष रूप से आपसे अपने विचार शेयर करने जा रहा हूँ, वो किसी एक वीवर ने, श्रोता ने मुझसे कोई जानकारी चाहिए थी कि पीपल की पूजा जो स्त्रियां, जो महिलाएं कार्तिक स्नान कर रही है, वे मंदिर में सूर्य उदय होने के पहले पीपल की पूजा भी करती है, तो क्या यह सही है या नहीं है?
ये जो जितने भी मास, जितने स्नान, नदी, सरोवर, ये सब बनाए गए हैं और इनका जो महात्म्य हम जानते हैं, पाते हैं, इनका जो साक्षी है वो हमारे ग्रंथ होते हैं, प्राचीन ग्रंथ होते हैं। कोई भी वर्तमान में ऐसा व्यक्ति नहीं है जिसको कि दिव्य ज्ञान, दिव्य दृष्टि प्राप्त हो और जो अपने आप में कोई धर्म से संबंधित किसी भी प्रकार का विधान बना सके। तो हमारे विधान क्या कह रहे हैं? धार्मिक ग्रंथों में जो दिए गए विधान हैं, कार्तिक स्नान का पूजा विधान क्या कहता है, हम इसके संबंध में अभी आपको जानकारी दे रहे हैं। आपको जानकारी देने के पहले एक बात आपसे शेयर करना चाहूँगा कि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा सुने। हो सकता है कि कोई अच्छी बुरी जानकारी आपको मिले। यहाँ मैंने आपसे कहा कि कार्तिक स्नान सूर्य उदय के पहले तारों की छांव में ब्रह्म मुहूर्त में किया जाता है। आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि यह स्नान स्त्री पुरुष दोनों कर सकते हैं। यहाँ तक भी हमारे संतों ने कहा है कि पुरुष से उसकी पत्नी पूछकर कार्तिक स्नान करती है तो यह स्नान मान्य होता है। उसके बाद भगवान विष्णु की, माँ लक्ष्मी जी की पूजा करे, तुलसा जी को जल चढ़ाए, सालग्राम जी की पूजा करे और सुबह शाम तुलसा जी के घी का दीपक लगाए। तुलसा जी की पूजा करने के ठीक बाद एक या पांच तुलसा पत्र का सेवन करे और उसके बाद अब यहाँ जो महत्वपूर्ण प्रश्न जो पूछा गया था मुझसे वह ये था कि पीपल की पूजा स्त्रियां वहां पर सूर्य उदय के ठीक पहले कर लेती। मैं आपको यह जानकारी देना चाहूंगा कि इस मास में पीपल की पूजा और पीपल को दीप लगाना, दीपक लगाना बड़ा ही पुण्य का, बड़ा ही धर्म का काम होता है। लेकिन इसका जो विधान है हम उसका उल्लंघन कदापि नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि सूर्य उदय के पहले पीपल पर मां लक्ष्मी की बड़ी बहन अलक्ष्मी, जिसे दरिद्रता भी कहते हैं, उसका वास होता है।
और यदि हम तारों की छांव में ब्रह्म मुहूर्त में यदि सूर्य उदय के पहले पीपल की पूजा करते हैं तो ये तो पक्की बात है कि हम अलक्ष्मी की दरिद्रता की पूजा कर रहे हैं और उसके साथ वह दरिद्रता, वह अलक्ष्मी हमारे साथ हमारे घर प्रवेश करेगी और ना मालूम कितने प्रकार की विघ्न बाधाएं हमारे घर में आ जाए। दरिद्रता भी आ सकती है, स्वास्थ्य भी खराब हो सकता है, नौकरी पेशे पर बुरा प्रभाव पड़ सकता है, बच्चों की पढ़ाई में बुरा प्रभाव पड़ सकता है, घर की शांति भंग हो सकती है। अब आप तो ये सोचेंगे कि कार्तिक स्नान कर रहे हैं, हम तो पुण्य का काम कर रहे हैं, फिर आखिर ये जो सब परेशानियां हैं ये क्यों? तो जाने अनजाने जब हमें पूर-, पूर्ण ज्ञान नहीं होता है किसी चीज का, तो हम कोई गलती कर बैठते हैं और उसका खामियाजा हमें भुगतना पड़ता है। पीपल की पूजा करेंगे, पीपल को जल सींचेंगे, पीपल के दीपक लगाएंगे, लेकिन कब? जब सूर्य उदय हो और जब तक सूर्य छिपता नहीं है, अस्त नहीं होता है, इस दरमियान मां लक्ष्मी का वास पीपल वृक्ष पर रहता है, देवी देवताओं का वास पीपल वृक्ष में रहता है। तो सूर्य उदय होने के ठीक बाद में कार्तिक मास में अगर आप पीपल को सींचते हैं, नौ परिक्रमा लगाते हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र हर परिक्रमा में बोलते हैं, आपको कोटि कोटि पुण्य प्राप्त होगा, आपकी सारी बाधाएं दूर होगी, सारे संकट दूर होंगे। कोई भी जाने अनजाने आर्थिक परेशानियां हैं, मानसिक परेशानियां हैं, सामाजिक परेशानियां हैं, वो दूर होगी। रहा सवाल दीपक लगाने का, तो आप दीपक सूर्यास्त के ठीक पहले लगाएंगे। सूर्य की साक्षी में लगभग सूर्य अस्त होने के कुछ समय पहले आप दीपक पीपल को लगाएंगे और वही नौ परिक्रमा लगाते हुए ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप भी करेंगे। तो मैं आपको एक चीज बता दूं कि मैं यहाँ यह नहीं कह रहा कि आप कार्तिक स्नान करने के बाद कार्तिक मास में पीपल की पूजा नहीं करेंगे, बल्कि मैं आपको यहाँ आगाह करना चाहता हूं कि आप पीपल की पूजा अवश्य करें, लेकिन कब करें ये ध्यान रखें।
सूर्य उदय होने के ठीक बाद से लेकर सूर्य अस्त होता है तब तक माँ लक्ष्मी का वास, विष्णु जी का वास, देवी देवताओं का वास रहता है, तब करे, यानी कि जल सींचना प्रातःकाल, दीपक लगाना सायंकाल। मैं एक बात और आपको शेयर करना चाहूंगा कि ऐसी मान्यता भी ग्रंथों में दी गई है और हमारे संतों मुनियों के द्वारा बताया गया है कि रविवार के दिन पीपल में पीपल की पूजा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि पीपल में देवी देवताओं का रविवार वास नहीं होता, ना लक्ष्मी जी का, ना विष्णु भगवान का, ना अन्य देवी देवताओं। पूरे दिन रात उसमें अलक्ष्मी का ही वास रहता है, इसलिए रविवार को कदापि भूलकर पीपल की पूजा नहीं करनी चाहिए, चाहे हिंदू मास कोई भी क्यों नहीं चल रहा हो। तो ये सवाल उन प्रश्नकर्ताओं के लिए हो गया कि पीपल की पूजा तो करे कार्तिक स्नान के बाद, लेकिन कब करे वो मैंने आपको जानकारी दी। परंतु हमारे यहाँ एक व्यवस्था ऐसी बनी हुई है कि साहब वो भी कर रही है, वो भी कर रहा है, तो अब मैं क्यों नहीं करूं? तो इसका तो इलाज किसी के भी पास नहीं है। और इसका अगर कोई इलाज है तो वो ये है कि आप जैसे स्कंद पुराण पढ़े, आप दूसरे जो उपनिषद, पुराण, वशिष्ठ स्मृति, मनु स्मृति, जहां पर भी आपको इन ग्रंथों में पीपल की पूजा का विधान उल्लेख मिले, आप वहां देखिएगा और पढ़िएगा, तब उस पर विश्वास आपका बनेगा कि जो मैं आपके साथ बात शेयर कर रहा हूं उसमें कितनी सत्यता है। अब कार्तिक स्नान आप कर रहे हैं, पूजा विधान आपने पूरा कर लिया, तो अब उसके बाद में आपको थोड़ी सी सावधानी भी मैं बता ही देता हूं। पहली तो यह है कि जो कार्तिक स्नान कर रहे हैं और कार्तिक स्नान नहीं भी कर रहे हैं, किसी भी स्त्री पुरुष को जो सक्षम हैं, यानी कि जिनको दोपहर में सोने के लिए किसी डॉक्टर ने नहीं कह रखा है, जिनको दिन में आराम की जरूरत नहीं हो, शारीरिक रूप से वो सक्षम है जगने में, ऐसे लोगों को दोपहर में नहीं सोना चाहिए। कार्तिक मास में दोपहर में सोना निषेध है। लेकिन कोई दिल का मरीज है, कोई बीपी का मरीज है, बच्चे है, बहुत बुजुर्ग है, अब आप सीनियर सुपर सीनियर सिटीजन से कहो कि नहीं आप तो दादी सा या परदादी सा, आपको नहीं सोना है, अब उनको तो बैठे बैठे भी नींद आ सकती है, क्योंकि उनकी तो स्थिति ऐसी हो गई है कि उनको कभी भी वो और बच्चा छोटा उनमें कोई अंतर नहीं है, तो उनके सोने या नहीं सोने से फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जो युवा पीढ़ी है उनको किसी भी हाल में, चाहे स्त्री हो या पुरुष हो, दिन में नहीं सोना चाहिए। विशेष रूप से जो कार्तिक स्नान करने वाले है या करने वाली स्त्रियां है, उनको दिन में कदापि कदापि नहीं सोना चाहिए। दूसरा जो ध्यान देने वाली बात है कि किसी कारण से कार्तिक स्नान के लिए नदी, किसी पवित्र नदी के तट पर जाकर स्नान करने में समर्थ नहीं है, तो आप घर में जो गंगा जल रखा हुआ है उसे ही ब्रह्म मुहूर्त में नहाने वाली बाल्टी के पानी में कुछ बूंद गंगा जल की डाल ले और उससे स्नान कर ले, तो ये माना जाएगा कि आपने गंगा यमुना सरस्वती नदी तट पर स्नान कर लिया है। अगला जो ध्यान रखने का बिंदु है वह यह है कि कार्तिक मास के लिए बताया गया है कि इस माह में हमें दही और छाछ कदापि नहीं खाना पीना चाहिए। दही खाना नहीं चाहिए, छाछ पीनी नहीं चाहिए। और अंतिम बात जो मैं शेयर करने जा रहा हूं, तामसी वस्तुओं में प्याज और लहसुन को शामिल किया जाता है, तो कोशिश ये करें कि कार्तिक मास में आप प्याज और लहसुन का सेवन ना करें। मुझे उम्मीद है कि कार्तिक मास में किए जाने वाले स्नान के बारे में आपको, मैं तो ये नहीं कह सकता कि बहुत जानकारी हो गई, लेकिन कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं की मैंने आपको जानकारी दी। और भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी आप सबको सकुशल रखे, हर आपकी इच्छा पूरी करे, सारे संकट दूर करे। जय श्री कृष्ण।